दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं delta-hedging की। काफी टाइम से मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि delta-hedging होता क्या है, delta-hedging के थ्रू हम डेल्टा को न्यूट्रल कैसे कर सकते हैं। ये जितनी भी टर्म आप सुन रहे हैं ये सारी है options trading की टर्म है। तो ऑप्शन trading के अंदर जो लोग ऑप्शन राइटिंग करते हैं, options selling करते हैं, वो डेल्टा को काफी अहमियत देते हैं, क्योंकि डेल्टा ही उनको डिसाइड करवाता है कि कितना आप रिस्क में है किस पोजीशन पे और कहां पर डायरेक्शनल रिस्क ज्यादा है। यानी डायरेक्शनल रिस्क का मतलब यह है कि मार्केट अगर सडनली ऊपर चले जाए तो उसमें कितना आपको रिस्क है, सडनली नीचे चले जाए तो उसमें आपको कितना रिस्क है। तो इसमें डेल्टा आपकी काफी मदद करता है। तो कैसे कर सकते हैं delta-hedging और उसके थ्रू हम न्यूट्रल कैसे कर सकते हैं उसको, ताकि आपका रिस्क काफी कम हो जाए और options selling में आप अच्छे से पैसा कमाने की तरफ जा सकते हैं अगर आप इस काम को करते हैं। तो इसको दोस्तों समझेंगे, कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और समझते हैं। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal और समझेंगे कि delta-hedging होती क्या है और किस तरीके से काम करती है। तो सबसे पहले मैं स्ट्रेटेजी बिल्डर पर जाता हूं, एक स्ट्रेटेजी बिल्ड करके बताता हूं options selling की, ठीक है ना। तो हम एक स्ट्रेटेजी बना रहे हैं, हम एट द मनी पर ही कॉल को भी शॉर्ट करेंगे और एट द मनी पर पुट को भी शॉर्ट करेंगे। तो यहाँ देखिए मार्केट अभी चल रहा है फिलहाल 18,160 के आसपास। तो हम 18,150 की <coughs> कॉल को भी शॉर्ट करते हैं और पुट को भी शॉर्ट करते हैं और पांच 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 लॉट्स पे हम इसको लगाते हैं दोस्तों। तो जैसे हम इसको डन करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अब यहाँ पर एक स्ट्रेटजी बन गई है। अब ये जो मिडल पार्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर ही आपको प्रॉफिट आना है, इससे अगेंस्ट अगर मार्केट जाएगी तो आपको नुकसान आएगा। तो इतना बात आपको समझ में आ गया है। अब इसके अंदर आपको ध्यान देना है सबसे पहले, ये जो आप लाइन देख रहे हैं <clears throat> ब्लू वाली, ये जो ब्लू वाली लाइन देख रहे हैं, तो ये देखिए मार्केट अभी फिलहाल यहाँ चल रही है। ये जो आप रेड वाली लाइन देख रहे हैं मार्केट इधर है। तो आप यहाँ ध्यान दीजिए कि अगर ये रेड वाली लाइन थोड़ा सा पीछे आती है तो आपको ज्यादा नुकसान नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर ये रेड वाली लाइन थोड़ा सा आगे चली जाती है तो यहाँ देखिए आपको बीच में ना गैप्स दिख रहे होंगे, यहाँ पर गैप्स। तो ये जो गैप्स है ये कह रहे हैं कि यहाँ पर आपको एकदम नुकसान हो जाएगा। यानी अगर आधा परसेंट मार्केट इधर भागती है तो कोई खास नुकसान नहीं, आधा परसेंट मार्केट अगर इधर भागती है तो आपको जबरदस्त नुकसान हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो डेल्टा है वो न्यूट्रल नहीं है। क्यों न्यूट्रल नहीं है? अगर आप यहाँ डेल्टा देखेंगे तो आपको डेल्टा में एक फिगर दिखाई देगी, ये माइनस फिफ्टी फाइव है, यानी आप बुलिश साइड ज्यादा रिस्क में हैं। तो इसको दोस्तों हैच करने के लिए दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है, अगर मैं ये स्ट्रेटेजी बना रहा हूं तो पहला दोस्तों तरीका ये है कि मैं जो बुलिश साइड में जो मुझे नुकसान ज्यादा देगा मैं उसकी क्वांटिटी को कम कर लूं। तो बुलिश साइड नुकसान मुझे दोस्तों कौन देगा? बुलिश साइड दोस्तों नुकसान मुझे देगा <clears throat> कॉल। तो कॉल साइड की अगर मैं थोड़ी कम कर दूं तो आप देखिए, आप ब्लू वाली लाइन पे आप ध्यान दीजिए, जैसे जैसे मैं इसके लॉट्स कम कर रहा हूं तो अब देखिए डेल्टा आपका बीच में आ गया, ये जो ब्लू वाली लाइन है बिल्कुल यहाँ बीच में आ गई। अब दोनों तरफ का रिस्क आपको बराबर है, यानी मार्केट अगर यहाँ थोड़ा टाइम स्पेंड करती है, थोड़ा आगे पीछे भी चली जाती है तो आपको ज्यादा नुकसान नहीं होगा, बहुत ज्यादा आगे पीछे जाएगी तो नुकसान होगा। तो यहाँ यहाँ देखिए डेल्टा अब न्यूट्रल हो गया, ऑलमोस्ट जीरो हो गया। अब आप मिडल में हैं मार्केट में, तो डायरेक्शनल रिस्क आपका एक साइड का कम हो गया। जहां बुलिश साइड मार्केट जा रही थी एकदम नुकसान आता, वो नुकसान आपको कम हो गया। तो ये दोस्तों होता है delta-hedging और ये होता है डेल्टा न्यूट्रल। अब अलग अलग कंडीशन में आपको समझाता हूं कि मार्केट अगर इधर भाग गई तो क्या होगा, मार्केट उधर भाग गई तो क्या होगा। अब जैसे कि मान लेते हैं हमने वापस इसको पांच पांच लॉट्स पे कर दिया। अब यहाँ पर देखिए बुलिश साइड आपको ज्यादा रिस्क दिख रहा है, एकदम नुकसान होगा आपको, राइट। टाइम डिके होगा, धीरे धीरे होगा, एक्सपायरी तक पैसा आएगा, लेकिन एकदम मार्केट इधर भागे तो काफी नुकसान आपको यहाँ पर हो सकता है। जैसे कि यहाँ देखिए मैं थोड़ा सा मार्केट को आगे बढ़ाता हूँ, यहाँ देखिए बीस हजार का नुकसान, ये रेड वाली लाइन पे आपको ध्यान देना है। यहाँ देखिए साढ़े छह हजार का नुकसान। वहीं इसकी तरफ अगर मार्केट थोड़ी अपोजिट भागती है तो इतना नुकसान नहीं है, सिर्फ पैंसठ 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 रुपए का, थोड़ा सा और भागती है सोलह सौ रुपए का नुकसान। तो इस साइड आपको नुकसान ज्यादा आ रहा है, क्यों? क्योंकि डेल्टा न्यूट्रल नहीं है। तो तरीके क्या है, या तो इसके लॉट्स कम कर दीजिए या इसके अगेंस्ट में बाय कर दीजिए। फॉर एग्जाम्पल कि मार्केट अब आपके फेवर में नहीं गई, मार्केट सडनली ऊपर जा रही है, ठीक है, आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ सडनली ऊपर जा रही है, तो यहाँ पर देखिए आपको दो हजार ढाई हजार रुपये का नुकसान हो गया, मार्केट ऊपर की तरफ चलेगी, आगे की तरफ चली गई है, ठीक है। यहाँ पर आपका डेल्टा न्यूट्रल नहीं है, तो देखिए डेल्टा भी आपका धीरे धीरे चेंज होगा। देखिए अब ये माइनस एटी टू हो गया, मार्केट थोड़ी और ऊपर जाएगी तो देखिए 200 पे डेल्टा आ गया। जितना ज्यादा ये डेल्टा आपके नेगेटिव में जा रहा है या पॉजिटिव में जा रहा है, उतना डायरेक्शनल रिस्क आपका बढ़ रहा है, उतना आपके एक डायरेक्शन में लॉस होने के ज्यादा चांसेस बन रहे हैं। तो इसको क्या होता है, जब हम options selling करते हैं तो options selling के अंदर हम डेल्टा को मैनेज करना पड़ता है, डेल्टा को हेज करना पड़ता है, डेल्टा को न्यूट्रल रख के चलना पड़ता है, ताकि हमें नुकसान डायरेक्शनल बेसिस पे ज्यादा ना हो। तो इसलिए हम क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मार्केट अब यहां से आधा परसेंट ऊपर गई, जरा सी मार्केट आपके अगेंस्ट जाती है तो उसी टाइम आपको अलर्ट होना है, ये नहीं कि आप अलर्ट ही नहीं हो रहे हैं। तो यहां देखिए यहाँ दो हजार रुपए का नुकसान आपको हो गया। अब आपको ये दिख रहा है कि इस साइड आपको काफी ज्यादा रिस्क है, तो आप इस स्पेस पे क्या कर सकते हैं, या तो यहाँ के लॉट्स कम कर दीजिए, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया। डेल्टा देखिए अब माइनस सेवेंटी एट पर है। दूसरा दोस्तों तरीका ये है कि आप लॉट आप ना अगेंस्ट में कॉल्स को बाय कर लीजिए, थोड़ा सा आप दूर की कॉल्स को बाय कर लीजिए, उसको आपको बेनिफिट मिलेगा। तो ये करने के लिए भी हम ग्रीक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रीक्स में देखिए यहाँ कॉल का डेल्टा आपको दिखाई दे रहा है या पुट का डेल्टा दिखाई दे रहा है। डेल्टा बेसिकली ये बताता है आपको कि कितना मार्केट मूव करेगा तो कितना ऑप्शन का प्राइस मूव करेगा। फॉर एग्जांपल डेल्टा अगर 0.5 है, यानी 50 पर डेल्टा आ गया, या 0.5 जिसको हम 0 से 1 तक कंसीडर करते हैं, ये थोड़ा आ, दूसरे वे में कंसीडर कर रहा है। अगर हम 0 से 1 तक कंसीडर करें डेल्टा को, तो अगर डेल्टा है 0.5 आधा, तो अगर मार्केट यहां से मूव करती है 100 पॉइंट्स तो आपका ऑप्शन मूव करेगा 50 पॉइंट्स, ठीक है ना। अगर डेल्टा है आपका 90.90 तो पॉइंट अगर 9 है या 90 है तो अगर मार्केट 100 पॉइंट्स मूव करती है तो वो 90 रुपीस आपका ऑप्शन मूव करेगा। तो जैसे डेल्टा आपका बढ़ता है, चाहे माइनस साइड चाहे प्लस साइड, उतना आपका डायरेक्शनल रिस्क बढ़ता है। ये आपको समझ में आ गया। ये बेसिकली होता है ऑप्शन सेलर के लिए। अब देखिए डेल्टा यहाँ पर आ गया माइनस सेवेंटी एट पर। अब यहाँ पर देखिए अप साइड का आपका रिस्क बढ़ा हुआ है कि मार्केट एकदम सडनली ऊपर चलेगी तो जबरदस्त लॉस होगा। अभी तो फिलहाल 2000 का लॉस है, तो इसको न्यूट्रल किया जा सकता है। कैसे करेंगे हम, क्या करेंगे, कॉल्स को बाय करेंगे। अब देखिए मैंने क्या करा, अब यहाँ पर 18,250 की कॉल है, अब मैं इसको बाय करता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ बाय करा, अब जितना मैं बाय करूंगा उतना डेल्टा यहाँ पर कम होता जाएगा। ये देखिए, अब यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर और कम हो गया, मैं यहाँ पर 3 लॉट्स करता हूँ और कम हो गया, एक लॉट और करता हूँ तो ऑलमोस्ट न्यूट्रल के आसपास आ गया। बहुत ज़्यादा कम करने की जरूरत नहीं है, माइनस आठ पर आ गया, माइनस दस पर आ गया तो ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए ब्लू वाली लाइन देखिए, अब यहाँ पर देखिए डायरेक्शनल रिस्क आपका काफी कम हो गया। अब आप यहाँ पर अगर मार्केट एकदम सडनली यहाँ थोड़ा सा भागती है, जहां हमें बीस हजार रुपये का नुकसान आ रहा था, अब देखिए पांच हजार का नुकसान ही रह गया। ये देखिए पांच हजार का रह गया, अठारह सौ के आसपास का नुकसान रह गया। तो यही दोस्तों हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि delta-hedging बड़ी ज़रूरी है। अगर आप options selling की स्ट्रेटेजी में कहीं भी आप काम कर रहे हैं तो delta-hedging बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यही दोस्तों होती है delta-hedging और यही होता है डेल्टा न्यूट्रल। एक अगेंस्ट की स्ट्रेटेजी, एक अगेंस्ट का सिनेरियो ले लेते हैं। अब देखिए मार्केट जब भाग रहा था, ये देखिए चौबीस हज़ार का नुकसान आपको हो रहा है, बीस हज़ार का, उन्नीस हज़ार, दस हज़ार का, वहां सिर्फ पाँच हज़ार का नुकसान आपको हो रहा था। अब मान लेते हैं कि मार्केट आपके बेरिश जाते हैं आपकी स्ट्रेटेजी के, अब क्या करें। अब देखिए करंट सिनेरियो में आपको साढ़े पाँच हज़ार रुपये का नुकसान हो रहा है, मार्केट एक परसेंट नीचे की तरफ आ गई है, ठीक है। अब आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अब यहाँ भी दोस्तों आप डेल्टा को न्यूट्रल कर सकते हैं। कैसे, अब यहाँ पर देखिए आपका जो डेल्टा है ये प्लस साइड बढ़ गया होगा। जब मार्केट ऊपर जा रही थी तो माइनस साइड बढ़ रहा था, मार्केट नीचे आ गई तो प्लस साइड बढ़ रहा है। अब ये 126 के आसपास आ गया। अब आपको यहाँ पर न्यूट्रल करने की बिल्कुल ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ऐड कर रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक डेल्टा भी दिखाई दे रहा है, तो बहुत ज़्यादा दूर का डेल्टा मत पकड़िएगा पुट का, 20 का डेल्टा हो, 25 का डेल्टा हो तो वो सफिशिएंट रहता है। तो मैं 18 का जो डेल्टा है मैं इसको पकड़ रहा हूँ। अब मैं यहाँ पर पुट्स के लॉट्स बाय कर रहा हूँ। जैसे जैसे बाय करूँगा डेल्टा आपका कम होगा, ये देखिए, और मैंने 5 लॉट्स बाय करे तो ये देखिए 8 पर डेल्टा आ गया, तो ये मेरे लिए ओके है। तो यहाँ देखिए अब सॉरी ये काफ़ी अगेंस्ट ही भाग गया, अब यहाँ देखिए, अब ये जो आपकी लाइन है जो आप यहाँ देख रहे थे जहाँ आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस आ रहा था, अब देखिए मार्केट अगर यहाँ कितना भी भाग जाता है तो आपको मैक्सिमम लॉस ही तीन सौ रुपये का होना है, क्योंकि आपने ये जज कर लिया था मार्केट मेरे बेरिश जा रही है, गिर रही है, उस समय मुझे डेल्टा हेज करना है ताकि मेरा पैसा प्रोटेक्टेड रहे, नुकसान ज़्यादा ना हो। और यहाँ देखिए जहाँ आपको बहुत ज़बरदस्त नुकसान आ रहा था, अब वहाँ पर आपको प्रॉफिट्स आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि ये काम जब आप रियल मार्केट के अंदर करेंगे तो इतना सिंपल नहीं होता है। ये मैं सिर्फ आपको एक पैटर्न के ऊपर दिखा रहा हूँ, एक प्लेटफॉर्म के ऊपर दिखा रहा हूँ। ये रियल सिनेरियो में थोड़ा बहुत चेंज होगा। तो delta-hedging का मेनली मतलब यही है दोस्तों, ये समझाने का ये इस वीडियो का मेन मोटिव है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों delta-hedging आपको समझ में आ गई कि किस तरीके से डेल्टा काम करता है। अब ये वाली जो लाइन है देखिए बिल्कुल मिडल में है, थोड़ा सा मार्केट इधर भागती है कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, इधर भागती है तो भी कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। अब आपका जो मेनली जो रिस्क रह गया वो रह गया bullish side. Bullish side market अगर ऐसे यहाँ पर आती है तो यहाँ देखिए काफ़ी ज़बरदस्त आपको रिस्क आएगा। तो यही दोस्तों डेल्टा का काम है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि delta-hedging क्या होती है, डेल्टा की पावर क्या है, डेल्टा न्यूट्रल क्यों जरूरी है ऑप्शन सेलर के लिए। ये इस तरीके से आपके पैसों को प्रोटेक्ट करता है। अब delta-hedging और डेल्टा न्यूट्रल के ऊपर अगर आप कोई स्ट्रेटजी चाहते हैं तो आपको काम करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको रिक्वेस्ट भेजनी पड़ेगी। आप जितनी मुझे रिक्वेस्ट भेजेंगे उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मैं एज सुन एज पॉसिबल आपको delta-hedging की एक बढ़िया स्ट्रेटजी आपके साथ पेश करूं और आपको सर्व करूं। जल्दी मिलेगा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।